एक ये राखे कम होगा दसवा जब प्रदूशन कम होगा हवा साप सुत्री होगी शहर में गैस आधारित विवस्ताएं होगी तो और ज्यादा टूरिस्ट आएंगे टूरिजम सेक्टर को भी इसका लाब होगा और साथियों इस पाइपलाइन के दो और लाब है जिनकी चर्चा बहुत जरूरी है इस पाइपलाइन के निर्मान के दोरान बारा लाख मैंडेज का रोजगार जनरेट हुआ है पाइपलाइन के शुरू होने के बाद भी रोजगार और स्वरोजगार का एक नया एकोसिस्टिम केरला और करनाटका में बहुत तेजी से विख्षित होगा फर्ट्रिलाजर उद्योग हो पैट्रो केमिकल उद्योग हो बिजली उद्योग हो हर उद्योग इससे लाब लेगा और रोजगार के आउसर बनेंगे साथ क्यों इस पैपलाइन का एक और बड़ा लाब पूरे देश को होगा जब यह पैपलाइन पूरी ख्षमता से काम करना शुरू कर देगी तो देश की हजारों करोड की विदेशी मुद्रा खर्च यह खर्च बच जाएगा भारत कोग 21 के लक्षों को लेकर जिस गंबीरता से काम कर रहा है यह प्रयास हमें उसमें भी मदद करेंगे साथियों दुनिया भर के एक्सपर्ट का कहना है कि 21 सदी में जो भी देश अपनी कनेक्टिविटी पर और क्लीन एनर्जी पर सबसे ज़्यादा जोर देगा तेजी से काम करेगा वो तेजी से नई उचाई पर पहुँचेगा आज आप जिस भी फ्रंट पर देखें हाईवे कनेक्टिविटी, रेलिवे कनेक्टिविटी, मेट्रो कनेक्टिविटी, एर कनेक्टिविटी, वाटर कनेक्टिविटी, डिजिटल कनेक्टिविटी या फिर गैस कनेक्टिविटी भारत में जितना काम अभी हो रहा है एक साथ इतने सभी खेत्रों में उतना पहले कभी नहीं हुआ एक भारतिय के तौर पर ये हम सभी का सौभाग्य है कि हम ये होते हुए अपनी आँखों से देख रहे हैं हम सभी विकास के इस नए अंदुलन का हिस्सा है भाईयों और भेनों पिछली शताबदी में भारत जिस भी रप्तार से चला उसकी अपनी बज़े रही है मैं उनके विस्तार में नहीं जाना चाहता हूँ लेकिन इतना तय है कि आज का युवा भारत दुनिया पर छा जाने के लिए अधीर भारत अब धीरे नहीं चल सकता इसलिए ही बीते वर्षों में देश ने स्पीड भी बढ़ाई और स्केल भी बढ़ाया साथ साथ स्कोप भी बढ़ाया साथियों भारत की नई पीडी का एक अच्छा गुण है कि वो तत्थों के आधार पर चीजों को परकती हैं और उसकी सफलता विफलता को तुलनात्म ग्रुप में भी एनलाईज करती हैं और हर एक बात को तर्क के आधार पर तत्थ के आधार पर स्विकार करती हैं भारत में गैस बेज एकोनामी को लेकर अभी जो काम हो रहा है उसमें भी कई तर्क और तत्य बहुत ही महत्वपुण है साथियों हमारे देश में पहली इंटर स्टेट नेचरल गैस पाइपलाइन 1987 में कमिशन हुई थी पहली पाइपलाइन 1987 में कमिशन हुई थी इसके बात 2014 तक याने 27 साल 27 यर्ज में भारत में 15,000 किलोमेटर नेचरल गैस पाइपलाइन बनी आज देश भर में पूरब पस्चिम उत्तर दक्षिन 16,000 किलोमेटर से जादा नई गैस पाइपलाइन पर काम चल रहा है ये काम अगले 4-6 साल में पूरा होने वाला है अब कल्पना कर सकते हैं जितना काम 27 वर्सों में हुआ हम उससे ज्यादा काम उसके आधे समय में करने का लक्ष लेकर चल रहे हैं साथियों इसी तर एक और उदारन है CNG स्टेशन का हमारे देश में पहला CNG स्टेशन 1992 के आस्पाश शुरू हुआ था साल 2014 तक 22 साल में हमारे देश में CNG स्टेशनों की संख्या 900 से ज्यादा नहीं थी 900 से ज्यादा नहीं थी जबकि पिछले 6 वर्षों में 1500 के करीम नए CNG स्टेशन शुरू हुए हैं अब सरकार इस लक्ष पर काम कर रही हैं कि देश बर में CNG स्टेशनों की संख्या को 10 हजार तक पहुँचाया जाए अभी जो ये पाइपलाइन कमिक्शन हुई है ये भी केरला और करनाटगा के अनेख शहरों में 700 CNG स्टेशन खुलने में मदद करेगी साथियों एक और दिल्चस्प आंकड़ा है PNG कनेक्शन का रसोई में पाइप से जो गैस पहुँचाई जाती है उसका 2014 तक हमारे देश में सिर्फ 25 लाग PNG कनेक्शन थे मदलपी घरों में पाइप लाइन से गैस 25 लाग आज देश में 72 लाग से जादा घरों की रसोई में पाइप से गैस पहुँच रही है कोची मेंगलूरू पाइप लाइन से 21 लाग और नए लोग PNG सुविधा का लाब ले पाएंगे भाई और भेनों लंबे समय तक भारत में LPG कवरेट की स्थिती क्या रही यह हम सभी जानते हैं साल 2014 तक जहां 14 करोड LPG कनेक्शन देश भर में थे बही बिते 6 सालों में इतने ही नए कनेक्शन और दिये गए हैं उजवला योजना जैसी स्किम से देश के आठ करोड से जादा गरीब परिवारों के घर कुकिंग गैस तो पहुंची हैं साथ ही इस से LPG से जुड़ा इंफरस्ट्रेक्टर भी देश में मजबूत हुआ है साथ क्यों एक बड़ी वज़े रही ही कि कोरोना काल में देश में रसोई गैस की किल्लत कभी नहीं हुई गरीब से गरीब को हम उस मुश्किल समय में करीब बारा करोड मुप्त सिलिंडर उपलब्द करा पाए है साथियों सरकार के इन प्रयासों का इतनी तेजी से किये जा रहे कारियों का एक और प्रभाव हुआ है इसकी चर्चा उतनी हो नहीं पाती याद करिए हमारे हां केरोसीन को लेकर कितनी लंबी लंबी लाइने लगा करती थी राच सरकारे भारत सरकार को चीछिया लिखती थी केरोसीन का कोटा बढ़ाने के लिए केरोसीन की डिलीवरी के लिए केंदर और राच के बीच में हमेशा तनाव रहता था आज जब रसोई के लिए गैस आसानी से मिल रही है रसोई तक गैस आसानी से पहुँच रही है तो केरोसीन की किल्लद भी कम हुई है आज देश के कई राज्य और केंदर सासित प्रदेश खुद को केरोसीन मुक्त राज्य गोशित कर चुके है Friends, our government believes in an integrated approach for energy planning. Our energy agenda is all-inclusive. Since 2014, we have brought in various reforms across the oil and gas sector. These reforms cover exploration and production, चरवाल गार्ड़न दिटिबुएगाइवाश एच्टिविवगाश टूढ़ से विल greatest गिलु टीनुट विलुट टिर्व उल्टी इन्युट है कि आप विलुट ले सिलुट ले आप टी। गार्वाश कि टीनुट पूर टीजिश्ट गास जबुट ट वे इंपतेृंगा श बासले जिया टिया एक लिए पंस्ट फिश्द परेंगे टौर्स अम प्रुपेश संट बी इंवे स्ट इंवेसल सब्सक्राइब इंड ऑी शिर टेकर सेट्जर इंडेकर जथे स्ट्थ इंटिकर इंडर्व सेट्डमघ़ ही इंड के अपना पूम नर्य यथीट मुल्ड टौ for a better future. The pipeline will help improve clean energy access. Our government is also making many efforts in other sectors. Take for example, the Swachh Bharata movement, the efforts to increase, LED bulbs for electric mobility. Sathiyo, आज कोशिज ये हैं कि देश को भविश्य की जरुरतों, भविश्य की एनर्जी नीड्स के लिए आज से ही तयार किया जाए.